सुशान सिंग राजपूत मामले में इतना कुछ संदिक धो रहा है कि लोगों का शक और गहराता जा रहा है जो गवा थे वो अपने गवा बदल रहे हैं कुछ लोग हैं जो रिया चक्रवती को मदद कर रहे हैं और यही कारण है कि वो टाइम टाइम पर अपने स्टेटमेंट्स को चेंज कर रहे हैं और अब रिया चक्रवती की एक और सपोर्टर अंडरग्राउंड हो चुकी है कौन है ये supporter और किस तरह से इन्होंने RIA को support किया था और कैसे हुई है underground चलिए मैं आपको बताती हूँ ये supporter है Susan Walker जो की psychotherapist है, physiotherapist है और hypnotherapist है Susan ने कुछ ही दिनों पहले एक news channel से बातचीत के दोरां सुशान सिंग राजपूत के हालत के बारे में बहुत बड़े statement दिये थे उन्होंने कहा था कि जब मेरे पास सुशान सिंग राजपूत आये थे जब मैं उनको therapies दे रही थी कि मुझे ये समझ आया कि वो bipolar है इसके अलबाश शिजोफेनिया से भी घरस थे सुशन ने सुशान सिंग राजपूत को बिमार बताया और इतना ही नहीं उन्होंने ये तक कह दिया कि रिया चक्रवती ही उनके लिए strength थी और उनकी हिम्मत थी सुशन के इस बात को contradict किया सुशान सिंग राजपूत के जीजा जो कि युएस में रहते हैं विशाल कीर्थी ने और उन्होंने कहा कि सुशन के ये जो दावे हैं ये गलत हैं क्योंकि कोई इनसान bipolar है ये जानने के लिए समच ये 6-7 साल का और सुशन ने सुशान सिंग राजपूत को दो महीनों में ही इस बिमारी से घ्रस्त बता दिया इसके अलावा एक साइको थेरेपिस्ट की जिम्मेदारी होती कि अपने पेशिंट की डीटेल्स को पबलिक डोमेन में नहीं शेयर करें लेकिन सुशन ने ऐसा किया जब यह न्यूज आय थी तब सुशन को काफी ट्रोल किया गया और उन्हें रिया चक्रवती की सपोर्टर बताया गया और अब सुशन ने अपना लिंग्डिन अकाउंट डिलीट कर दिया है सुशन जो कि पिछले काफी समय से लिंग्डिन और बाकी प्लाटफॉर्म्स पर काफी अक्टिव थी उन्होंने हाल ही में अपना लिंग्डिन का अकाउंट डिलीट कर दिया है सुशन ने ये कदम उस न्यूस पॉर्टल को इंटर्व्यू देने के बाद उठाया है ऐसा क्या हुआ क्या सुशन को अपनी घलती का ऐसास है क्या सुशन को रग रहा है कि उन्होंने गलत बात कर दी उन्होंने इस मामले में गलत इंसान को सपोर्ट कर दिया क्या हुआ है ऐसा की सूजन अब सोशल मीडिया से और उनके जो भी पब्लिक प्लैटफॉर्म्स हैं वहां से अचानक से गायब हो गई है अपने अकाउंट्स को डिलीट कर रही है